हाय बच्चा लोग, शायद आप लोगों की वजह से तुरंत हमको वीडियो शूट करना पड़ा। अभी हमारा स्वास्थ्य आप लोग जान रहे हैं अच्छे से, टेलीग्राम पे बहुत से बच्चे जुड़े हुए थे, अभी बातचीत चल ही रहा था। अभी पंद्रह मिनट पहले हम बातचीत किए, फिर हमने उनसे प्रॉमिस किया कि नहीं अभी हम शूट करेंगे थोड़ी देर बाद। तो हेल्थ में बहुत ज़्यादा सुधार तो नहीं हुआ है, हल्का फुल्का सुधार है और हमने सोचा कि शायद अगर कर सकते हैं तो आप लोगों को वीडियो दें, क्योंकि मेरा खुद ही मन नहीं लग रहा था कि हम वीडियो बच्चों को नहीं दे रहे हैं और क्लास पीछे ना हो जाए। बट ऐसा आप लोग ना सोचिएगा, हम जितने भी आ, वो रहेगा कि हम आप लोगों को पूरी कोशिश करेंगे कि डेली डेली वीडियो देते रहें। हाँ, स्वास्थ्य में इतना ज़्यादा प्रॉब्लम आ जा रहा है कि हम खुद ही फंस जा रहे हैं, नहीं तो हम डेली आपको वीडियो देना चाहते हैं। तो चलते हैं बच्चा चैनल की तरफ। हेलो बच्चा लोग, this is Gopal sir and welcome to Eduboosters. अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, शेयर जरूर करें, लाइक का बटन प्रेस कर दें। तो चलते हैं हम क्लास की तरफ। बच्चा हमने स्टार्ट कर दिया है Vectors and pests. जो Vectors and pests है ये फर्स्ट पेपर का, आप लोग जान रहे हो कि zoology हम पढ़ा ही रहे हैं और zoology का फर्स्ट पेपर हमने स्टार्ट किया है बीएससी थर्ड ईयर का, और वहाँ पे ये फर्स्ट पेपर की सेकेंड यूनिट है। जो सेकेंड यूनिट है बेटा यह है Vectors and pests. इसके पहले आप पैरासाइटोलॉजी पढ़ ली हो, जहाँ पे पैरासाइट्स के बारे में पढ़ा गया। अब यहाँ पे हमने स्टार्ट कर दिया है Vectors and pests, जिसमें आपने Gundhi Bug के बारे में स्टडी किया है। और ये Gundhi bug, इसकी जो गंध होती है ऐसी होती है, स्मेल ऐसी होती है, जिसके कारण इसका नाम Gundhi bug पड़ा है। और इसके कुछ इंट्रोडक्शन और लाइफ क्लासिफिकेशन, इन डिस्ट्रीब्यूशन, ये सारी क्लास हम दे चुके हैं विथ स्ट्रक्चर। तो यहाँ पे हम चलते हैं इसकी लाइफ साइकिल के बारे में जरा जान लेते हैं। It is monogenetic organism. आप लोग अच्छे से जानते हो बच्चा कि वो एनिमल जो मोनोजेनेटिक होते हैं उनकी लाइफ जो होती है एक ही होस्ट पे कंप्लीट होती है। So you can say that only one host which causes which causes several disease in plant, they complete their life cycle into paddy crop. ये आप कह सकते हो paddy crop पे ऑन the paddy crop हमने लिखा है, आप जो सेट हो कर दीजिए, कोई नहीं। अच्छे से आप लोग जानते हो कि जो अभी हमने Gundhi bug के बारे में पढ़ा है, तो Gundhi bug कहाँ पाया जाता है? धान के फसलों पे। अगर आपके घर में लाइट है तो जरा बल्ब को ऑन रखिएगा और रात के नौ दस बजे के करीब या सात से आठ, सात से दस के बीच में आप देखेंगे एक, एक न एक तो Gundhi bug आपके आसपास बल्ब के मिल जाएगा। अगर आप गांव में बिलोंग करते हैं तो आप जरूर देख लेंगे Gundhi bug. जो डायग्राम हमने पिछले वीडियो में दिया है वो आप अगर उसको देखें तो सेम वैसा डायग्राम आपको मिल जाएगा आपके ही बल्ब के आसपास। डायग्राम मतलब बना बनाया बल्ब के पास नहीं मिलेगा, वो कीड़ा आ जाएगा, क्योंकि ये सब लाइट के प्रति अट्रैक्ट होकर चलते ही रहते हैं। तो चलते हैं यहाँ पे देखते हैं, ये एक ही जगह पे अपनी लाइफ को कंप्लीट करता है, सॉरी यानी कि किस पे, ये धान के खेतों में पाया जाता है, धान के खेतों में रहता है और कहाँ, ओनली वन होस्ट, इसका एक ही होस्ट होता है, यानी एक ही जगह लाइफ साइकिल प्लांट पे ही कंप्लीट करता है। प्लांट का मतलब अभी तो हमने इसके पहले ये बात किया था कि धान पे होता है और फिर बाजरा पे, राई पे, तो होस्ट का मतलब यहाँ पे ये है कि बस वो प्लांट पे ही बिलोंग करता है। ठीक है बेटा, तो चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। The life cycle of this pest completed into following steps, यानी इसकी जो लाइफ साइकिल है ये कुछ स्टेप्स में कंप्लीट होती है। क्या क्या है? फर्स्ट है copulation and fertilization. Copulation and fertilization क्या होता है हमने पहले ही बताया था। सॉरी, कोई नहीं कोई नहीं, सॉरी बेटा, वैसे भी बीमार हैं जान रहे हो तो थोड़ा बहुत प्रॉब्लम होगा। कॉपुलेशन का मतलब क्या होता है आप लोगों को मालूम है भाई। आप पार्क में जाओगे, अगर दो ठो फ्रेंड घूम रहे हो, जैसे हम हैं और हमारे साथ बाटनी के कोई सर हैं या केमिस्ट्री के सर हो या कोई मेरा पुराना दोस्त हो जो हाई स्कूल इंटर से मेरे साथ पढ़ा हो या साथ में पीजी उजी किया हो, तो वो कोई फ्रेंड हो जो बॉयज़ हो, वो अगर हम साथ में घूम रहे हो तो आप क्या कहोगे? दो फ्रेंड घूम रहे हैं। लेकिन वहीं पे अगर हम किसी मैम को लेके घूम रहे हो तो आप क्या कहोगे? कपल जा रहा है, कपल जा रहा है ना। आपका एग्जाम्पल नहीं देंगे, आप लोग ऑलरेडी मिल जाओगे वहां पे, लेकिन हम अपनी एग्जाम्पल दे रहे हैं, हम नहीं जाते इसलिए हम बता दे रहे हैं। तो अगर हम ऐसी स्थिति में देखे जा रहे हैं तो कपल कहे जाएंगे। ऐसे ही वो एनिमल या वो ऑर्गेनिज्म जो मेल और फीमेल दोनों एक साथ देखे जाते हों उन्हें कपल कहेंगे, और उनके अंदर कोई फंक्शन या कोई एक्टिविटी अगर चलने वाली है तो उसको बोलेंगे कॉपुलाइजेशन। और जो ही कॉपुलाइजेशन होता है वहां पे क्या होता है, with the help of reproductive organ they introduce, male introduce sperm into the female body directly. और जो ही इंट्रोड्यूस करता है स्पर्म को फीमेल बॉडी में, वो केस क्या होता है कि ये स्पर्म जाके फीमेल के ओवम को फर्टिलाइज कर देता है और वो केस कहलाता है फर्टिलाइजेशन। ये बात ध्यान देना बेटा, जब स्पर्म ओवम के साथ फ्यूज होता है वो होता है फर्टिलाइजेशन, और उसके पहले जो ये मिलते हैं, मिलन जो होती है वो होता है कपुले, कपुलेशन। तो ये समझ में आ गया होगा बेटा। नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं, एग फॉर्मेशन और एग लेइंग। सारा प्रोसेस हो गया, तो अभी बचा क्या है? एग लेइंग, यानी अंडे ही देने की प्रक्रिया रह गई है, तो ये अंडे ही देंगे। तो यहाँ पे आ जाते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। हमने देखा कि अब क्या होगा, अंडे का फॉर्मेशन या अंडे का निर्माण या अंडे अब देंगे। ऐसा थोड़ी ना है कि ये कॉपुलेशन और फर्टिलाइजेशन कीड़े कर लिए तो बैठ जाएंगे घर पे और सारा केमिकल मटेरियल खरीद के लाएंगे, हाथ से बैठ के अंडा बनाएंगे, ऐसा थोड़ी ना होता है। ये क्या करेंगे, फर्टिलाइज हो गए, इनके बॉडी के अंदर अब एग का फॉर्मेशन होगा, तो उसको बोल रहे हैं एग फॉर्मेशन या एग लेंगे, अंडे देने के लिए तैयार। अगर ये अंडे दे दी तो उसके बाद क्या होता है, हैचिंग ऑफ एग, जो एग है वो हैच करेगा, टूटेगा और वहां से बच्चा हैच मतलब उसमें से अब बच्चा ही निकलने वाला होता है, यही प्रोसेस होता है शायद। चलते हैं डिस्कस करेंगे, वहाँ हम बता देंगे। देन है डेवलपमेंट ऑफ एग, और एग का डेवलपमेंट ये कैसे होता है ये भी हम देखेंगे। तो यहाँ पे हमको चार पॉइंट डिस्कस करनी है बच्चा। तो पहले हम देख लेते हैं कपुलाइजेशन एंड फर्टिलाइजेशन क्या है। The process of park, the process of park नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, हमने ये बोला द प्रोसेस ऑफ कॉपुलेशन, यानी जो कॉपुलेशन का प्रोसेस है occur throughout of year. भाई अगर कोई कपल है तो ये मूवी देखने या पार्क में घूमने, क्या इनका सीजन है कि नहीं यार, ऐसा है कि हम जनवरी में ही जाएंगे मूवी देखने या पार्क में घूमने का कोई उनका सीजन होगा कि नहीं, इसी सीजन में चलेंगे ना। अब भाई वो पार्टनर है एक दूसरे के, जब मन में आए घूमने निकल लिए, तो वही चीज यहाँ भी वही होगा। बट बच्चा sorry, occur throughout of year, यानी ये पूरे साल चलता है, बट मोस्टली, लेकिन ज़्यादातर ये जून और जुलाई में देखा जाता है। मतलब ये आप कह सकते हो कि लोग घूमने तो अक्सर जाया करते हैं, लेकिन नए साल जो एक जनवरी और फरवरी वाला सीजन होता है उस समय ज़्यादा लोग मिलते हैं। वैसे ही इनका भी सीजन वही होता है जून और जुलाई वाला, कि जून और जुलाई में ये लोग ज़्यादा ऐसी स्थिति में होते हैं। बहुत में, both adult male and female undergoes copulation. ये कॉपुलेशन में कब जाते हैं? इन ब्रीडिंग सीजन, यानी ये जो होती है मौसम, ये इनकी एक कह दो कि ब्रीडिंग सीजन है, मिलने का मौसम होता है सीजन। एज ए रिजल्ट, और रिजल्ट क्या होता है? फीमेल बिकम फर्टिलाइज्ड, और फीमेल क्या होती है? फर्टिलाइज्ड हो जाती है। और फिर उसके बाद क्या होता है? आफ्टर फर्टिलाइजेशन, यानी फर्टिलाइजेशन जो ही कंप्लीट होता है, after fertilization fertilized female ready to lay egg. जो फीमेल फर्टिलाइज हो चुकी है वो तैयार हो जाती है अंडे देने के लिए। अब अंडा आएगी, घर पे वो लाइट बल्ब लगा है बेड पे अंडा दे के तब जाएगी, ऐसा कुछ नहीं। धान के खेत पे है तो धान के फसलों के ऊपर पत्ते जो होते हैं वहीं पे वो अंडा देगी। तो ये दिमाग में मत लाना कि अब जब सर ने बताया था कि लाइट जलता है तो हमारे लाइट के पास आती है तो अब हमारे बेड के पास आके अंडे देगी, वहाँ नहीं देती, वो खेत में ही देगी। तो बेड पे मत लाना आप लोग, अभी फसल में ही उसको रखो। चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे बेटा। पॉइंट की तरफ जो है formation of egg and egg laying. जरा एक चीज़ हम ध्यान देंगे कि इसके पहले हमने चार पॉइंट लिखाया था, copulation and fertilization, formation of egg laying, और दूसरे पे था क्या, हैचिंग ऑफ एग, और सॉरी तीसरे पे था, और चौथे पे था डेवलपमेंट ऑफ एडल्ट। वहाँ पे हमने बोला था कि हम इसको आगे डिस्कस करेंगे, तो ये ध्यान देना, वहाँ पे हमने लिखा है डेवलपमेंट ऑफ एग, तो एग नहीं होगा, वहाँ होगा डेवलपमेंट ऑफ एडल्ट। इसलिए हम कंफ्यूज हो, हाँ एग कहाँ से आ गया, एडल्ट होना चाहिए, अभी अंडा टूट भी गया तो फिर डेवलपमेंट अंडे का कहाँ से हो गया, तो हमने रोक दिया था, हमने बोला कि आगे हम देख लेते हैं बेटा। तो चलते हैं हम नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, जो दूसरा पॉइंट है formation of egg and egg laying. After fertilization, जो ही इसकी फर्टिलाइजेशन कंप्लीट हो जाती है, यानी इस कीड़े की Gundhi bug की female bug ready to lay egg, ये फीमेल जो कीड़ा है, जो कौन सा Gundhi bug का फीमेल, ये तैयार हो जाती है अंडे देने के लिए, और ये अपना अंडा कहाँ पे देती है, जो अंडा देती है ये धान के पौधे के पत्ते पर देती है, और कितने अंडे देती है, 24 से 30 अंडे in a row on the leaf, यानी ये पैडी के लीफ पे दे देती है 24 से 30 अंडे कतारों में। और एक चीज ध्यान देना बेटा कि कतार में इतने अंडे तो होते हैं, ईच रो में हैव 6 टू 20 एग्स, यानी इसके एक कतार में 6 से 20 तक कितने भी नंबर के हो सकते हैं, लेकिन 6 से 20 तक ही होंगे। चाहे 6 हो, किसी रो में 6 हो सकता है, किसी में 7 हो सकता है, किसी में 8, यानी ये 20 तक एक कतार में अंडे हो सकते हैं, लेकिन पूरे अंडे की संख्या जो होती है 24 से 30 ही होगी। आगे चलते बच्चा, तो यहाँ पे है द एग आर ब्लैक, जो अंडे होते हैं वो कैसे होते हैं, ब्लैक कलर के होंगे, ओवल होंगे, अंडा गोला तो होता ही है, एंड अटैच्ड, और अटैच होते हैं with the leaf of paddy plant, और किससे अटैच होते हैं, पैडी प्लांट से। थ्रू गमी, यानी यहाँ से अंडे के पास से एक गमी सबस्टेंस, चिपचिपा पदार्थ निकला रहता है सबस्टेंस, जिसके द्वारा ये पत्ते से चिपके रहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं, hatching of egg after 6 to 7 days. आप लोगों को बिलीव नहीं होगा बेटा, अभी हम ये सब नोट आउट करने के लिए कंटिन्यूली क्या कर रहे हैं, मास्क का यूज कर रहे हैं। दो दो मास्क, एक इधर रखे हुए हैं, एक वहां पे रख दिए हैं, क्योंकि हम मास्क बार बार लगा के तब यहाँ पे राइट डाउन कर रहे हैं, क्योंकि जो ही हम वैसे कर रहे हैं ये डस्ट उड़ने से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हमको हो जा रहा है। लेकिन वीडियो बनाना भी जरूरी था, इस वजह से हम डेली आपको देना चाह रहे हैं, तो थोड़ा सा प्रॉब्लम तो हमको भी झेलना पड़ेगा, लेकिन आपको हम वीडियो पूरा देने की कोशिश करेंगे। सो प्लीज़ आप लोग एंड तक बना रहे हैं, बने रहें, और जितने लोगों को शेयर, शेयर नहीं किए हैं ना, अभी तुरंत शेयर करिए, अपने 10 फ्रेंड को शेयर करिए और लाइक जरूर दबा दीजिए। कुछ नहीं जाएगा यार, उसमें कुछ नहीं जाएगा, लेकिन मेरा हेल्थ शायद सही हो जाएगा आपके शेयर करने से। तो चलिए यहाँ चलते हैं, हैचिंग ऑफ एग, यानी अब तो अंडा सब बन गया, अब तोड़ के आमलेट बनाने की बारी है। तो आमलेट हम लोग नहीं बनाएंगे, ये क्या करने वाला है इसको देख लें। सॉरी, यहाँ आमलेट नहीं बनेगा बेटा, ये हैचिंग ऑफ एग, यानी अब इसके अंडे की जो डेवलपमेंट है, वहां से बच्चे निकलने वाली प्रोसेस वो होने वाली है। After to six, after six to seven days, यानी 6 से 7 दिन ऑफ लेइंग एग ऑफ, जो अंडे देने की प्रोसेस है, of the hatching, of the egg hatching, after 6 to 7 day of laying, यानी अंडे देने के बाद of the egg hatching takes place, hatching start हो जाता है। अंडे देने के 6 से 7 दिन बाद ये हैचिंग वाला स्टेप चालू हो जाता है। टेक्स प्लेस आफ्टर हैचिंग, जो ही हैचिंग हो जाती है after hatching of egg, of egg young nymph, जो इसके लार्वल वाली स्टेज होती है, कह सकते हो बच्चे वाली, जो बचपन इसकी आती है वो निम्फ होती है पहली stage, are developed which are green, जो निम्फ इसका होता है वो कैसा होता है, ग्रीन और येलोइश इन कलर, ग्रीन या फिर थोड़ा पीले कलर का ये दिखलाई देगा। निम्फ आल्सो कंटेन, ये जो निम्फ होता है इसके पास लार्ज लेग होते हैं, बड़े बड़े पैर होंगे, बट विंग्स, जो पंख होती है, विंग आर एब्सेंट, पंख यहाँ पे इसके पास नहीं होती है, ये सिर्फ रेंगता रहता है, उड़ नहीं पाता, ये प्रॉब्लम इसके पास होती है। चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, जो डेवलपमेंट ऑफ एडल्ट है। भाई अंडे से निम्फ निकल गया, अब निम्फ में क्या होगा कि कुछ मेटामॉर्फोसिस का ही स्टेप आप कह सकते हो। मेटामॉर्फोसिस में क्या होता है बेटा, एक होता है रिट्रोग्रेसिव, एक होता है प्रोग्रेसिव। तो जो रिट्रोग्रेसिव का स्टेप है, यहाँ पे कुछ चीज़ें जाने वाली है नहीं, सब कुछ है जो डेवलप करेगा, तो यहाँ प्रोग्रेसिव स्टेप ही होगा। जो क्या होता है कि प्रोग्रेसिव, जैसे हमने बोला मेटामॉर्फोसिस, मेटामॉर्फोसिस में दो स्टेप, यहाँ कहीं जगह नहीं है, नहीं हम ड्रा करके दिखा देते हैं। तो मेटामॉर्फोसिस में दो स्टेप, एक हो गया रिट्रोग्रेसिव, एक हो गया प्रोग्रेसिव। रिट्रोग्रेसिव का स्टेप यहाँ चलेगा नहीं, प्रोग्रेसिव का चलेगा। प्रोग्रेसिव में एक होता है मोल्टिंग, जो मोल्टिंग आप लोग स्नेक में पढ़ेंगे। सर्प में क्या होता है, केचुर छोड़ता है ना, वो एक स्टेज ऐसी आती है जब वो हाइबरनेट किया होता है, हाइबरनेट करने के बाद जब वो निकलता है तो वो अपने केचुर को छोड़ देता है और नए स्किन के साथ बाहर आ जाता है। सेम ऐसा केस यहाँ पे होगा मोल्टिंग वाला स्टेज, जहाँ पे क्या होगा कि ये अपने कुछ ऊपर के खोल को निकाल देंगे। ज़्यादातर मॉथ वॉथ में, कीड़ों उड़ों में यही होता है कि वो अपने ऊपर के कवच को हटा के बाहर, क्लियर। अरे सिंपल सी बात, जैसे वो अंडा है, अंडे में से मुर्गी चूजे में से निकलती है पटाख से, तो वो तो हम ऐसे कह देंगे, लेकिन वैसा नहीं। आप सिंपली ये याद रखो कि सर्प जो होता है केचुर के ऊपर, यानी एक ऐसा उसके ऊपर खोल ऐसा होता है, सीजन के अनुसार जब ये छुपा रहता है तब कुछ समय बाद ये ऊपर से बाहर की तरफ का निकल जाएगा और फिर ये सर्प बाहर। तो ये होता है मोल्टिंग स्टेज, जहाँ पे कुछ अवस्थाएं ऊपर की खोल जो होती हैं हट जाती हैं। आफ्टर फॉर्मेशन ऑफ निम्फ, यानी निम्फ के फॉर्मेशन के बाद इट अंडरगो मेटामॉर्फोसिस, ये कहाँ चले जाते हैं मेटामॉर्फोसिस में, यानी कुछ डेवलपमेंट की तरफ, एंड फॉर्म एडल्ट बॉडी, और बना लेते हैं एडल्ट बॉडी। ये ध्यान देना, of the of the pest, जो पेस्ट है उसके निम्फ अब एडल्ट बॉडी में कन्वर्ट होंगे। Nymph developed in adult, nymph जो है डेवलप होगा एडल्ट में। पेस्ट अबाउट 15 टू 18, यानी 15 से 18 क्या डे। ड्यूरिंग दिस स्टेज, यानी इस स्टेज में जो 15 से 18 दिन वाली स्टेज है, निम्फ पास, निम्फ वहां पे भी कुछ समय गुजारता है। 65 मत पढ़ लेना बेटा, क्योंकि आप लोग पढ़ने में बड़े तेज हो तो पढ़ ही लोगे, इसलिए हमको हटाना पड़ा। सिक्स स्टेज, ये मोल्टिंग के सिक्स स्टेज, छह स्टेज को कंप्लीट करती है। सिक्स स्टेज ऑफ मोल्टिंग, यानी अपने ऊपर के खोल उतारने वाली जो दौरान होती है, वहाँ ये उस दौरान छह स्टेप से गुजर के पहुँचती है वहाँ तक, और फाइनली क्या होता है, एडल्ट में ये कन्वर्ट हो जाती है। यहाँ आप लिख सकते हैं and finally adult are developed या एडल्ट आर फॉर्म्ड। तो हम इसके बाद बच्चा हम लोग लाइफ साइकिल की तरफ जरा लाइफ साइकिल का पूरा स्टेप देख लेते हैं। हमने पूरा लाइफ साइकिल का थ्योरी लिखा दिया, अब उसके कुछ पॉइंट से हम लाइफ साइकिल को समझेंगे। हाँ, एक बात और कहेंगे बेटा कि कुछ पॉइंट और कुछ हमारे साथ वार्तालाप करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे जुड़ सकते हैं। इसके लिए भी सेम हमारा एजू बूस्टर ही सर्च करना होगा। जैसे हमारा फेसबुक का चैनल है eduboosters, यूट्यूब का चैनल है eduboosters, और हमारा जो ये टेलीग्राम चैनल है वो भी eduboosters है। तो हमारे सोशल जितने नेटवर्किंग साइट हमने बनाया सब eduboosters से ही आपको मिल जाएंगे। तो आप अगर टेलीग्राम चैनल आपके पास है, टेलीग्राम है, तो वहाँ eduboosters सर्च करें, हमको पा जाएंगे, या फिर हमारे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा हमारा लिंक, वहाँ पे जाके आप जुड़ जाइए। और आप लोग क्या करें कि हम इसको समझा दे रहे हैं और पढ़ा भी दे रहे हैं, पूरा नोट्स दे रहे हैं, इसके डायग्राम अगर हम दे दे रहे हैं तो ठीक है, नहीं हम बताएंगे क्या करना है। चलते हैं हम जरा इधर लाइफ साइकिल की तरफ। तो यहाँ क्या होता है बेटा कि हमने एक बात बताया था कि अगर हम किसी की लाइफ साइकिल अगर पढ़ना चाहें तो पहले बात स्टार्ट होती है किससे, मेल और फीमेल से। ये ध्यान देना, एक होता है मेल और एक होगी फीमेल। कहानी यहीं से शुरू हुई थी बेटा। अगर हम कह दें कि अगर हम ये रिटर्न लिखा रहे हैं और आपको डायग्राम बनाना है तो आप क्या करोगे, यही चीज़ अगर रहेगा तो आपको टेलीग्राम पे हमारे देना होगा बेटा। अब देखो मेल और फीमेल जब मिलेंगे तो ये स्टेप क्या होगा, यही चीज़ ध्यान देना, इसको बोलते हैं कॉपुलेशन। ये मेल और फीमेल मिल गए, हो गया क्या, कॉपुलेशन। ये कंप्लीट हुआ कॉपुलेशन एंड फर्टिलाइजेशन हम कह सकते हैं, फर्टिलाइजेशन। बहुत इजी है, इसमें कुछ भी आपको नहीं पढ़ना है कि यहाँ पे क्या हुआ, मेल फीमेल मिले और हो गया कॉपुलेशन। और यहाँ पे हम फर्टिलाइजेशन के केस में क्या दिखा सकते हैं कि मेल से जो स्पर्म निकला था और फीमेल से ओवम, ये दोनों आपस में क्रॉस हुए और इन्होंने एग का फॉर्मेशन कर लिया फीमेल बॉडी के अंदर, यानी ये हो गए फर्टिलाइज्ड। यहाँ पे इन्होंने कर दिया फर्टिलाइज किसको, फीमेल को। तो जो ही फर्टिलाइजेशन कंप्लीट होगा तो यहाँ हम दिखाएंगे आफ्टर फर्टिलाइजेशन, ये नेक्स्ट स्टेप पे होगा बेटा, after, after fertilization, after fertilization female ready to, female become कर दीजिए, become ready to lay egg, to lay egg.
क्या हुआ कि यहाँ पे जो ही ये मेल फीमेल आपस में मिले, यहाँ थोड़ा सा प्योरिटी ला दो, सुंदरता उंदरता दिखा दो भाई, कीड़ा नहीं बना रहे हो तो उसका नाम तो लिख रहे हो, तो थोड़ा सुंदर कर दो। तो ये जो ही कपुलेशन फर्टिलाइजेशन कंप्लीट किए, फीमेल क्या हुई, female become fertilized. After fertilization female become fertilized, sorry यहाँ पे आप देख सकते हैं ये चीज लिखना, after fertilization female become fertilized, fertilized. ये हमने क्यों किया, क्योंकि कुछ स्टेप और बढ़ा देते हैं। फीमेल बिकम फर्टिलाइज्ड, अब एक स्टेप इससे आपका और बढ़ गया ना, ये आपके लिए बेनिफिशियल होने वाला है। अब यहां लिखोगे फर्टिलाइज्ड फीमेल, देखो यहां पे बढ़ गया ना फर्टिलाइज्ड। ये बहुत आसान होता है लाइफ साइकिल पढ़ने और पढ़ाने का तरीका, आप लोग भी ऐसे समझ सकते हो इजीली। फर्टिलाइज्ड फीमेल देखो कितना आसान है, रेडी टू ले एग, यानी ये जो फीमेल है ये अब क्या हुई, अंडे देने के लिए तैयार हो गई। Fertilized female ready to lay egg. अब यहाँ क्या होगा कि जो ही ये तैयार हो जाती है किस स्टेप के लिए, अब आपने ये पॉइंट ध्यान दिया कि यहाँ पे मेल फीमेल हो गया, कपुलेशन हो गया, फर्टिलाइजेशन हो गया, फीमेल फर्टिलाइज्ड हो गई। जब ये अंडे देने के लिए तैयार हुई तो यहाँ पे क्या हुआ कि मेल हो गए, फीमेल हो गया, मेल फीमेल आपस में फर्टिलाइजेशन कर लिए। फर्टिलाइजेशन के बाद इनमें क्या हुआ कि अंडे का स्टेप हमने देख लिया कि अंडा अभी बॉडी के अंदर बन गया, अब ये अंडे देने के लिए तैयार है। अब ये क्या करेगी कि तुरंत जाएगी, ये जो फीमेल है, female ready to lay egg, अंडे देने के लिए तैयार हो जाती है और क्या करती है, ये अंडे देती है किस पे, female female lay egg, lay egg on the leaf of किसके, paddy, leaf of paddy in row. ध्यान देना बेटा, ये लीफ के किस पे, धान के लीफ पे तैयार हो जाती है अंडे देने के लिए और धान के लीफ पे अंडे देती है, कैसे, कतारों के रूप में। और इसके बाद क्या होता है कि हैचिंग होता है। इसके बाद ध्यान देना हैचिंग शुरू हो जाता है, हैचिंग। अब यहाँ पे क्या हुआ बेटा कि हैचिंग स्टार्ट हो गया और हैचिंग के बाद क्या होगा, जो ही हैचिंग कंप्लीट होगा शुरू हो जाएगा मेटामॉर्फोसिस या फिर आप कह देंगे मोल्टिंग।
मोल्टिंग। यहीं पे मेटामॉर्फोसिस भी आप दिखा सकते हैं कि मेटामॉर्फोसिस है या मोल्टिंग। तो आप ये कह सकते हैं कि मोल्टिंग का स्टेप या मेटामॉर्फोसिस उसी में हुआ, और मोल्टिंग के जस्ट बाद क्या होगा कि ये मेल या फीमेल में जो होंगे वो कन्वर्ट हो जाएंगे। तो ये हुआ बेटा क्या, लाइफ साइकिल। वो साइकिल बाई साइकिल नहीं, Lifecycle of Gundhi Bug या फिर Leptocorisa vericornis, ठीक है। अब ध्यान देना बेटा, जो आपके लिए वर्क है यहां पे क्या है कि ये जो हैचिंग है, हैचिंग के दौरान यहां पे क्या बनेगा, होमवर्क है, नहीं जान दो आपको, हम नहीं बताएं वो कराएंगे। ये है बेटा निम्फ, यहीं पे बनता है निम्फ, हमने जानबूझ के छोड़ा था। ये होगा हैचिंग के बाद निम्फ का फॉर्मेशन होता है, और ये निम्फ के बाद मॉल्टिंग होता है और मेल फीमेल का फॉर्मेशन। यहाँ पे आप हमको क्या करेंगे कि आपको हम निम्फ का डायग्राम बना दे रहे हैं। निम्फ आप लोग देख लीजिए कैसा दिखलाई देता है, नहीं तो आप परेशान हो जाओगे कि सर ने निम्फ का डायग्राम भी नहीं दिया और बोल दिया कि बेटा सारे वर्क करके आप लोग दो। जितना हमने दिया है ये अगर आप चाहो तो डायग्राम के रूप में दिखा सकते हो। तो चलो हम, हम ही डायग्राम दिखा दे रहे हैं, नहीं तो आप लोग उल्टा पुल्टा कर दोगे काम। ये हो गया वही कीड़ा, वो वाला कीड़ा जो हमने इसके पहले वाले डायग्राम में ड्रा किया था। तो ये आप लोग इजीली ड्रा कर सकते हो, ये इजीली आप लोग ड्रा कर सकते हो। इसका डायग्राम हमने दे दिया है। ये हो गया, आप कह सकते हो मेल हो गया, और यहाँ पे थोड़ा सा ये ऐसे दिखा के एब्डामेन थोड़ा सा चौड़ा कर दो, और ऐसे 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 ऐसे, ये हो गया फीमेल। ठीक, इतना तो क्लियर हो गया। अब ये इसके बाद यहाँ तक आप चले आए, फीमेल रेडी हो जाती है अंडे देने के लिए तैयार, फर्टिलाइजेशन का केस जान ही रहे हो, तो थोड़ा सा फीमेल का डायग्राम थोड़ा ब्राइट कर देना, बस कुछ इस ढंग से। ये फीमेल अंडे देने के लिए जब तैयार होगी तो थोड़ा सा ये चिल्ला नहीं रही है हाथ पैर फेंक के, ये मत कर देना, कुछ इस ढंग से, ठीक है। देन इसके बाद क्या होगा, फीमेल रेडी टू ले एग, अंडे देने के लिए तैयार है, और ये कहाँ देती है जरा इसका डायग्राम थोड़ा सा आप आ जाओ धान के खेत में। नहीं भैया मत आना, बड़े कीचड़ होंगे इस टाइम, तो पानी वानी लगा होगा। कुछ इस ढंग से आप धान के फसल को ऐसे तैयार कर लो, पत्ते कुछ इस ढंग से कर दो, और यहाँ पे आप क्लस्टर में एक दिखा देना। ये हो गया बेटा, ये क्लस्टर, ये क्लस्टर। अब आपको क्या करना है, हमने ऐसे बनाया, आपको सिर्फ डायग्राम के दम पर ये डायग्राम बना के हमारे टेलीग्राम में शेयर करना है। अब ये एग का हैचिंग तो आप दिखाओगे नहीं, एग ऐसे कर दो, राव में दिखा देना कतार में। निम्फ का डायग्राम हम दिखा दे रहे हैं आप लोगों को, निम्फ कैसा होता है। यहाँ निम्फ थोड़ा सा डिफरेंट होता है सबसे, क्योंकि निम्फ जो होता है इसमें कोई चीज़ें डेवलप नहीं होती, विंग्स विंग्स डेवलप नहीं होता, खाली पो, पोडाज होते हैं, अपेंडेजेस आप कह सकते हो कि ये अपेंडेजेस होते हैं।
तो कुछ इस ढंग से हाथ पैर इसका दिखा सकते हो, हाथ पैर मत तोड़ देना। ये हो गया निम्फ। तो थोड़ा आप, ये आप लोगों को हमने पहले ही इसके पहले डायग्राम में हमने अपेंडेजेस बनाने, बनाने का तरीका बताया बेटा, तो आप लोग अपेंडेजेस बनाने के तरीके को वहां देख लेना। लेकिन ये डायग्राम निम्फ का होता है, ऐसे सेक्शन में दिखा देना। बाकी मेल फीमेल हमने बॉडी बनाना बता ही दिया। लाइफ साइकिल क्या है, मेल फीमेल मिलेंगे, कॉपुलेशन फर्टिलाइजेशन होगा। इस फर्टिलाइजेशन के बाद फीमेल क्या होगी, तैयार हो जाएगी अंडे देने के लिए, यानी फीमेल फर्टिलाइज हो जाएगी और ये फर्टिलाइज फीमेल अंडे देने के लिए तैयार हो जाएगी। ये फीमेल अंडे दे देगी किसमें, धान के पत्ते के ऊपर, धान के पत्ते के ऊपर कतारों में अंडे दे देगी और अंडे कुछ दिन बाद क्या होंगे, हैचिंग के लिए चले जाएंगे। हैच होने के बाद यहाँ से निम्फ का फॉर्मेशन होगा, यह निम्फ चला जाएगा मोल्टिंग में और मोल्टिंग के बाद मेल फीमेल का फॉर्मेशन। तो नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, लाइक का बटन जरूर दबा दे, जितना शेयर कर सकते हैं शेयर करिए। नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं। Thank you for watching my video.